Hello and welcome to JK STUDY CIRCLE. बच्चों, J and K 12th pass new recruitment यहाँ पे निकाली गई है, जिसमें अराउंड 3712 टोटल पोस्ट्स देखने को मिल रही है। बिग अपॉर्चुनिटी है आप सब स्टूडेंट्स के लिए। क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करेंगे तो 12th पास, ग्रेजुएशन पास यहाँ पे क्वालिफिकेशन रहने वाली है। एलिजिबल यहाँ पे मेल भी है और फीमेल भी है। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, age limit, qualification, exam pattern, syllabus, सब कुछ हम आपको इस वीडियो में आगे आपको बताने वाला हूँ। आपको बता दूँ कि अगर आप हमारे YouTube channel पर पहली बार विजिट कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा डेली अपडेट्स के लिए। और अगर आप हमारे social media groups, Telegram, WhatsApp group जुड़ना चाहते हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट सेक्शन में आपको लिंक्स मिलेगी, वहां से आप डायरेक्टली हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हो। तो बिना देर किए करते हम आज का ये नोटिफिकेशन डिस्कस। बच्चों, ये है आपके सामने official notification, combined higher secondary 10+2 level jobs रहने वाली है। अगर हम बात करेंगे date of submission of online application, 8 अप्रैल 2024 से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे और लास्ट डेट यहाँ पे मई रखा गया है, 7 मई को। एंड यहाँ पे जो फर्स्ट टीयर का आपका एग्जामिनेशन होगा वो आपको जून जुलाई में लिया जाएगा और tier second computer based examination आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा in due course of time भी, ठीक है। अगर हम बात करेंगे पे स्केल की, ठीक है ना, तो यहाँ पे जो, जो पोस्टर्स है उसके साथ यहाँ पे स्केल भी दी हुई है। सबसे पहले lower division clerk LDC, junior secretariat assistant JSA, इसकी पे लेवल 2 रहने वाली है। सिर्फ 10+2 अगर आपकी क्वालिफिकेशन है आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। उसके बाद अगर हम बात करेंगे data entry operator DEO pay level 4, 25,000 81,000 तक यहाँ पे पे लेवल रहने वाली है। उसके साथ data entry operator grade A के जो पोस्ट है उसमें यहाँ पे पे लेवल 4 रहने वाली है, ठीक है ना। टेंटेटिव वैकेंसीज जो है वो है 3712 अप्रॉक्सीमेटली, इसमें ऊपर नीचे भी हो सकता है, लेकिन आप मान के चलिए 3712 अभी पोस्ट देखने को मिल रही है, ठीक है ना। ओके, रिजर्वेशन यहाँ पे रखी गई है अलग अलग कैटेगरी वाइज, वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है ना। डाटा एंट्री ऑपरेटर, इसके साथ जो, अ, फंक्शनल रिक्वायरमेंट है, जो बेंचमार्क डिसेबिलिटीज उन्होंने रखी है, वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है ना। अब यहाँ पे अगर आप बात करेंगे तो कौन कौन से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, किस किस सिटीजन, किस किस स्टेट में, यानी कि ऑल इंडिया की ये वैकेंसीज है, ठीक है ना। जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो, जिस भी यूटी से आप बिलोंग करते हो, आप अप्लाई कर सकते हो।
एज लिमिट की अगर हम बात करेंगे तो एज लिमिट यहाँ पे 18 से लेकर 27 तक रखी गई है। बाकी रिलैक्सेशन जो है वो यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरी वाइज दी जाती है, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। मेन जो यहाँ पे आपको मैं बताने वाला हूँ वो है education qualification. Data entry operator DEO के लिए यहाँ पे 12th पास किसी भी साइंस स्ट्रीम, मैथमेटिक्स स्ट्रीम में आप होना चाहिए, पास होना चाहिए, ठीक है ना। उसके बाद जो L D C J S A grade A के जो पोस्ट है वो भी यहाँ पे 12th स्टैंडर्ड होना चाहिए, उसमें आपकी कोई साइंस स्ट्रीम से कोई बिलोंग नहीं है, सिंपल आपने 12th पास किया होना चाहिए, आर्ट्स है आपके पास, साइंस है, जो भी है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। और एक बात यहाँ पे है, अगर आपने अभी 12th में अपीयर किया हुआ है तो भी आप इन पोस्ट्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। ये वाली लाइन्स आप पढ़ सकते हो, कैंडिडेट हु हैव अपीयर्ड, जो अपीयर हुआ है अभी 12th स्टैंडर्ड में, जिसका अभी रिजल्ट नहीं आया है, तो वो भी इन पोस्ट्स के लिए अप्लाई कर सकता है। हाउ टू अप्लाई, यानी कि अप्लाई कैसे करना है आपको, ये है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट S S C dot N I C dot in. इस वेबसाइट पे आप जाएंगे, वहां पे आपको पहले ही ऊपर वाली लिंक मिलेगी तो apply 3712 posts combine higher secondary posts, वहां पे आप अप्लाई कर सकते हो। एप्लीकेशन फ़ी टोटल यहाँ पे हंड्रेड रुपी रहने वाला है, जो कि हर कोई अफोर्ड कर सकता है, क्योंकि हंड्रेड रुपये कुछ भी नहीं है। आपका पैक जो है वो डेली आपका जो है वो रहने वाला है हंड्रेड से ऊपर ही। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पे हर किसी स्टेट यूटी में रहने वाली है। अब यहाँ पे मेन बात यह है कि जो आपका सिलेबस है ना वो किस तरह रहेगा, यहाँ पे बेसिक ही रहने वाला है, general English, general language, general intelligence, quantitative aptitude and general awareness. ये आपके 60 मिनट्स जो है का ड्यूरेशन रहेगा और मार्क्स भी यहाँ पे अलग-अलग पोर्शन में दिया हुआ है। 0.50 की नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे रहने वाली है। तो गाइज ये था आज का जॉब अपडेट। हम मिलते हैं नेक्स्ट जॉब अपडेट में इसी यूट्यूब चैनल पर। बाय।